आज का दिन मुंबई और महाराष्ट्र के साथ ही विक्सित भारत के संक्रप्र के लिए बहुत बड़ा बहुत अहित्यासिक है। आज विकास का यह उत्सव भले ही मुंबई में हो रहा है लेकिन इस पर पुरे देश की नजर है। आज दुनिया के सबसे बड़े श्रीव भीज में से एक यह विशाल अटल से तु देश को मिला। यह हमारे उस संक्रप का भी प्रमाण है कि भारत के विकास के लिए हम समंदर से भी टकरा सकते हैं। लहरों को भी चीन सकते हैं। आज का एक आरकम संकल्प से सिद्धी का भी प्रमाण है। मैं 24 दिसंबर 2016 का दीन नहीं भूल सकता। जब मैं मुंबई ट्रांस हारवर लिंग अटल सेतु के सिलान्यास के लिए हाँ आया था। तब मैंने चत्रपती सिवाजी महराज को नमन करते हुए कहा था। कि लिख कर रखिये देश बदलेगा भी और देश बड़ेगा भी जिस व्यवस्ता में सालों साल काम लटकाने की आदत पड़ गई थी। उससे देश वाज्यों को कोई उमीद बची नहीं थी। लोग सोगते थे कि उनके जीते जी बड़े प्रोजेक्ट पुरे हो जाएं यह मुश्किली है। और इसलिए मैंने कहा था लिख कर रखिये देश बदलेगा और जरूर बदलेगा। यह तब मोदी की गारंटी थी। और आज मैं चत्रप्रती सिवाजी मारात को फीर नमन करते हुए। मुम्रा देवी को नमन करते हुए। सिद्धी बिनाईग जी को प्रणाम करते हुए। यह अटल से तु मुम्बई करों को देश के लोगों को समर्पित कर रहा हुए। कोरोना के महा संक्यट के बावजूद मुम्बई ट्रांस हारबर लिंक का काम बहुत पुरा होना बहुत बड़ी प्लब्दी है। हमारे लिए सिलान्याद, मुमिपजान, उद्गाटन और लोकारपन सिर्व एक दिन का कारकंबर नहीं होता। नहीं है मिडिया में आने के लिए और जनता को रियाने के लिए होता है। हमारे लिए हर प्रजेक भारत के नव निर्मान का माध्यम है। जैसे एक-एक इड से बुलंद इमारत बनती है। वैसे ही ऐसे हर प्रजेक से बव्य भारत की इमारत बन रही है। साथियों, आज यहां देश के मुंबई और महरास्त के विकास से जुड़े हुए 33,000 करोड रुपे के प्रजेक का शिला न्यात वा लोकार पड़ हुआ है। यह प्रोजेक रोड, रेल, मेट्रो, पानी जैसे सुविदाओं से जुड़े हुए है। आज वियापार जगत को मजबूती देने वाली आधुलिक भानत रत्नम और नेश्ट वन बिल्डिंग भी मुंबई के लिए को मिली है। इसमें से अधिकतर प्रजेक तब शुरू हुए थे, जब महरास्त में पहली बार डबल इजी के सरकार बड़ी थी। इसलिए महरास्त में देवेंद्र जी से लेकर के अब एकनाथ सिंदे जी अतीच पवार जी तक पूरी टीम के प्रयासों का परणाब है। मैं उन सब को बढ़ाई देता हूं। मैं आज महरास्त की बेहनों को भी बढ़ाई दूगा। इतनी बड़ी तादाद में मैलाओं का आना, इन माताओं बेहनों का हमें आशिरवाद देना, इससे बड़ा सवभा कि क्या होता है। देश की माताओं बहरों बेटियों के ससक्ति करण की जो गारंटी और जो गोरंटी मोदी ने दिये ना, उसको महरास्त्रा सरकार भी आगे बढ़ा रही है। मुख्यमंत्री महिला सक्षमी करण अभ्यान, नारी शक्ति दूत अप्रिकेशन और लेक लाड़ की योजना ऐसा ही एक उत्तम प्रयास है। आज यहां इस आयोजन में हमें आशिरवात देने के लिए इतनी बड़ी संख्या में हमारी माताए बैने और बेटिया आई हुई है। विक्सित भारत के निर्माण के लिए भारत की नारी सक्ता का आगे आना, नेत्रुत्व करना उत्रा ही आवश्यक है। हमारी सरकार का निरंतर प्रयास है कि माताओ बैनों बेटियों के रास्ते में आने वाली हर रुकावण को दूर करें, उनकी जिन्दी की आसान बनाए। उज्वला का गैस सिलिंडर हो, आविश्पान योजना के तहट पांत लाख रुपे के मुप्त हिलात की सुवीदा हो, जंदन बैंक खाते हो, पीम आवास के पक्के घर हो, गरों की रजिस्ट्री महिलाओं के नाम हो, गर्वोती महिलाओं के बैंक खाते में 6 जार रुपिय भेजना हो, नोकरी करने वाली महिलाओं को वेतन के साथ 26 हफ्ते की छुट्टी देना हो, शुकन्या समुर्दी खातों के माध्यम से जादा से जादा व्याद देना हो, हमारी सरकार ने महिलाओं के हर चिंता का ज्यान रखा है, डबन इन्जीत की सरकार किसी भी राज में हो महिला कल्यान उसकी सबसे प्रसम प्रवोग हमारी गारंटी है आज जो योजनाई शुरू हो रही है वो भी इसी दिसा में बड़ा कदम है